हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दोस्तों रेडमी की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बजट फ़ोन्स। एक है रेडमी का 11 प्राइम और दूसरा है Redmi 11 Prime 5G। तो एक 4G है, दूसरा 5G। 4G आपको मिल जाएगा दोस्तों बारह हज़ार का और 5G आपको मिल जाएगा तेरह हज़ार का। तो दोनों के रेट में सिर्फ एक हज़ार का ही फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा दोस्तों एक हज़ार सस्ता आपको फोर जी इलेवन प्राइम लेना चाहिए या फिर दोस्तों एक हज़ार महंगा फाइव जी इलेवन प्राइम। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। वैसे बॉक्स पे रेट काफ़ी ज़्यादा है दोनों के, पंद्रह सोलह हज़ार के आसपास। हो सकता है दोस्तों ये आपको और भी सस्ते मिल जाए, सेल लगती रहती है ऑनलाइन। लेफ्ट साइड पर व्यू प्रोडक्ट्स का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके रेट चेक कर लीजिएगा एक बार। चलिए देखते हैं दोस्तों फोर जी के साथ क्या क्या मिलता है बारह हज़ार में। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले आपको ये मिनी बॉक्स मिल जाता है जिसमें है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर की तरफ आपको इसके कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं। कवर मिल जाता है दोस्तों इसके साथ काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का ट्रांसपेरेंट। अब तो काफ़ी सारे फ़ोन्स के साथ कवर भी नहीं आता। इसके बाद दोस्तों आपको टाइप सी केबल दी गई है। लेंथ और क्वालिटी आपको केबल की बढ़िया मिल जाती है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर। बिल्ड क्वालिटी इसकी काफ़ी बढ़िया है। और दोस्तों इसके साथ आपको चार्जर फास्ट मिल जाता है साढ़े बाईस वॉट का। तो दोस्तों चार्जर आपको फास्ट दिया गया है, बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, कवर भी है और टाइप सी केबल भी काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की है। तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं दोस्तों फोर जी के साथ तो आपको इलेवन प्राइम के साथ काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। चलिए देखते हैं अगर आप एक हज़ार रुपये ज़्यादा खर्च करते हैं, तेरह हज़ार रुपये खर्च करते हैं इलेवन Prime 5G पर, तो उसके साथ आपको क्या क्या दिया गया है, दोनों में फ़र्क कितना है बॉक्स के कंटेंट्स के अंदर। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं इसको, इसके साथ भी आपको पैकिंग वैसी मिलती है। सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिल जाता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर की तरफ आपको इसके कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं। कवर मिल जाता है वैसे सिंपल ट्रांसपेरेंट। इसके बाद मिल जाता है दोस्तों फ़ोन एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। टाइप सी केबल दी गई है बिल्कुल सेम क्वालिटी में, तो केबल की क्वालिटी आपको बिल्कुल सेम मिल जाती है दोनों के साथ। लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में वही चार्जर साढ़े बाईस वॉट का, जैसा दोस्तों आपको 11 Prime 4G के साथ दिया गया है। तो बॉक्स के जो दोस्तों कंटेंट्स हैं, चार्जर, डेटा केबल और कवर, तीनों ही चीज़ें बिल्कुल एक जैसे ही मिल जाती हैं, आपको बिल्कुल भी फ़र्क देखने को नहीं मिलता। तो इस चीज़ में तो दोस्तों एक हज़ार सस्ता 11 Prime 4G है। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं दोनों फ़ोन्स के डिज़ाइन के बारे में, देखते हैं डिज़ाइन की क्वालिटी में कितना फ़र्क है। तो ग्रीन टाइप के कलर में दोस्तों आप देख सकते हैं 11 Prime 4G है और 5G आपको मिल जाता है दोस्तों कुछ इस तरीके से। मेरे पास है ये ब्लैक कलर में। डिज़ाइन की जो क्वालिटी है दोस्तों वो आपको दोनों के अंदर प्लास्टिक के टाइप की मिल जाती है। 4G के अंदर आपको छोटी छोटी डॉट्स दी गई हैं, पैटर्न थोड़ा डिफरेंट मिल जाता है। और 5G के अंदर आपको थोड़ी लाइनिंग्स दी गई हैं, बहुत ही ज़्यादा छोटी छोटी। कंप्लीट डिज़ाइन दोस्तों आप देख सकते हैं, थोड़ा सा वैसा पैटर्न आपको मिल जाता है 4G के अंदर। बाकी कैमरे का मॉड्यूल दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के डिज़ाइन में आपको दो कैमरे मिल जाते हैं 5G में और तीन कैमरे दिए गए हैं 4G के अंदर। अब नंबर से फ़र्क नहीं पड़ता किसके अंदर आपको ज़्यादा कैमरे मिलते हैं, परफॉर्मेंस जो है दोस्तों सबसे ज़्यादा मैटर करती है। अभी टेस्ट करेंगे किसके अंदर आपको कैमरा क्वालिटी वाइज ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। बाकी दोस्तों आपको इन दोनों में कलर डिज़ाइन किसका ज़्यादा बढ़िया लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे वैसे दोस्तों इसका जो है डिज़ाइन दोनों का ही काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा।
Green colour 11 Prime 4G का भी काफ़ी बढ़िया लग रहा है, क्योंकि ग्रीन कलर में काफ़ी अच्छा लग रहा है ब्लैक कैमरा मॉड्यूल के साथ, और सिंपल ब्लैक कलर 5G का भी काफ़ी अच्छा है, तो दोनों ही काफ़ी बढ़िया है। बाकी दोस्तों आपको पसंद कौन सा आया कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो दोनों को ऑन कर लेते हैं। डिस्प्ले साइज़ दोनों के अंदर आपको दिया गया है दोस्तों साढ़े छः इंच के आसपास, सिक्स पॉइंट फाइव इंच की डिस्प्ले मिल जाती है दोस्तों। दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको I P S full H D plus display दी गई है। तो डिस्प्ले की जो दोस्तों क्वालिटी है दोनों के अंदर आपको काफ़ी कमाल की मिल जाती है। अब रियलिटी में आपको कलर्स वगैरह किसमें ज़्यादा बढ़िया मिलते हैं दोस्तों वो देख लेते हैं। बाकी दोस्तों यूज़र इंटरफेस दोनों के अंदर आपको कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। बाकी दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, फोर जी में भी और फाइव जी में भी, कि दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको स्मूथनेस जो मिलती है वो काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। डिस्प्ले में सेटिंग्स में जाके आप चेंज कर सकते हैं सिक्सटी हर्ट्ज़ पे भी, नाइन्टी हर्ट्ज़ पे भी। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है, दोनों के अंदर आपको एक जैसी Features जो है इस चीज़ को लेकर मिल जाते हैं। अब दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर कितना फ़र्क है मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ, बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है दोनों के अंदर बिल्कुल सेम है। फ्रंट से आप देखेंगे दोनों फ़ोन्स बिल्कुल एक जैसे ही लग रहे हैं। डिस्प्ले की जो दोस्तों क्वालिटी है वो भी आपको लगभग दोनों के अंदर एक जैसे मिल जाती है। बहुत बड़ा मेजर फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलता। डिस्प्ले के कलर्स, ब्राइटनेस दोनों के अंदर आपको बिल्कुल सेम ही दिए गए हैं। हल्की सी ब्राइटनेस जो है फोर जी में थोड़ी सी बेटर है। बाकी दोस्तों माइनर चेंज है, इतना ज़्यादा बड़ा फ़र्क आपको नहीं मिलता कि आपको डिफरेंस देखने को मिल जाए। दोनों फ़ोन्स काफ़ी बढ़िया रहेंगे, ऐसा नहीं है कि आपको लेकर जो है इसमें दिक्कत हो जाएगी कि फोर जी नहीं फाइव जी लेना चाहिए था या फिर फाइव जी नहीं फोर जी लेना चाहिए था। इतना बड़ा मेजर फ़र्क आपको नहीं मिलता। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोस्तों तो इस तरफ आपको दोनों फ़ोन्स में सिम की ट्रे दी गई है और साइड से क्वालिटी आपको फ्रेम की काफ़ी अच्छी मिल जाती है। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक मिल जाता है बिल्कुल सेम जगह पर। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों दोनों में आपको मिल जाता है साइड में पावर के बटन के अंदर। ऊपर की साइड से आप देखेंगे तो I R blaster मिल जाता है। और दोस्तों दोनों फ़ोन से आप जो है टीवी, एसी वगैरह चला सकते हैं। हेडफोन जैक भी दिया गया है दोनों फ़ोन्स के अंदर, तो ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी है। इसके अलावा दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज भी आपको दोनों के अंदर बराबर मिल जाती है। प्राइस में एक हज़ार का फ़र्क है। बाकी दोस्तों रैम और स्टोरेज को लेकर आपको फ़र्क देखने को नहीं मिलता, दोनों फ़ोन्स में बिल्कुल सेम दी गई है। फ्री स्टोरेज भी आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको मिल जाती है। इक्कीस बाईस जी बी के आसपास जो है पहले से ही यूज्ड है, किसी में उन्नीस जी बी और फाइव जी वाले में इक्कीस जी बी यूज्ड है। और दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको एंड्रॉयड का इलेवन वर्जन नहीं बिल्कुल लेटेस्ट मिल जाता है, एंड्रॉयड ट्वेल्व, तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाएगा। बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको दोस्तों आराम से मिल जाएगा, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। टाइप सी केबल भी है और चार्जर भी फास्ट है। चलिए दोस्तों दोनों फ़ोन्स को रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं किसके अंदर आपको स्पीड जो है ज़्यादा फास्ट देखने को मिलती है। वैसे दोस्तों रेडमी के 11 प्राइम के अंदर आपको फोर जी वाले में मिलता है मीडियाटेक का जी नाइन्टी नाइन प्रोसेसर जो ज़्यादा लेटेस्ट है, वहीं दूसरी तरफ दोस्तों 11 Prime 5G के अंदर आपको मिल जाता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 प्रोसेसर। अब देखिए दोस्तों, अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए तो दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको वैसे प्रोसेसर काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। थोड़ा और ज़्यादा लेटेस्ट ज़्यादा बढ़िया आपको मिल जाता है 11 Prime 4G के अंदर। इसके अंदर आपको थोड़ा और ज़्यादा बेटर मिल जाता है। बाकी दोस्तों 5G अगर आपको फ़ोन लेना है तो 11 Prime 5G आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। इसके अंदर आपको 5G का सपोर्ट मिल जाता है। बाकी दोस्तों दोनों फ़ोन्स के रीस्टार्ट टेस्ट के अंदर आप देख सकते हैं 4G वाला पहले जो है ऑन हो चुका है और दोस्तों एप्लीकेशंस भी लोड हो चुकी हैं। चलिए कुछ एप्लीकेशंस भी ओपन करके देखते हैं किसके अंदर आपको जो है स्पीड ज़्यादा फास्ट देखने को मिलती है। वैसे रीस्टार्ट टेस्ट में विनर है Redmi 11 Prime 4G। चलिए अब कुछ एप्लीकेशंस ओपन कर लेते हैं दोनों के अंदर। तो डायलर दोस्तों जैसे ही मैंने ओपन किया एक साथ दोनों में तो कुछ इस तरीके से आपको स्पीड देखने को मिलती है। वैसे 5G वाला जीत गया। मैसेजेस ओपन किए तो ये पहले ओपन हुए 11 Prime 4G में। चलिए दोस्तों और एप्लीकेशंस ओपन कर लेते हैं। तो गूगल क्रोम ओपन हुआ दोस्तों 11 Prime 5G के अंदर और कैमरा ओपन किया तो ये पहले ओपन हुआ है, दोनों में एक साथ ही ओपन हो गया, ज़्यादा खास फ़र्क नहीं था। तो दोस्तों स्पीड वैसे दोनों के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है। बाकी दोस्तों बात करें कैमरे के बारे में तो क्लियर विनर है दोस्तों 11 Prime 5G। इसके अंदर आपको दोस्तों परफॉर्मेंस जो मिलती है कैमरे की वो ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। फोटोज़ की जो दोस्तों क्वालिटी है, डिटेल्स वगैरह वो बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रही हैं और कलर्स वगैरह भी इसके अंदर ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। तो 11 Prime 5G जो है दोस्तों कैमरे को लेकर ज़्यादा बढ़िया है। अब ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं दोनों में से आपको कौन सा खरीदना चाहिए। देखिए दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी दोनों के अंदर सेम है, डिज़ाइन भी एक जैसा मिल जाता है, बैटरी भी एक जैसी दी गई है, चार्जर डेटा केबल भी सेम है, ऐसे नहीं है चार्जर के अंदर बहुत ज़्यादा बड़ा फ़र्क हो, बिल्कुल सेम है। रैम और स्टोरेज भी बराबर मिल जाती है। बाकी दोस्तों अगर आपको जो है 5G phone ख़रीदना है और कैमरे की क्वालिटी बढ़िया चाहिए तो ये दो चीज़ें तो दोस्तों आपको 11 Prime 5G के अंदर ही ज़्यादा बढ़िया मिलती है और प्राइस में भी 1000 का फ़र्क है। बाकी अगर आपको परफॉर्मेंस की वजह से ही फ़ोन खरीदना है, कैमरा आपके लिए इतना मैटर नहीं करता, 4G आपके लिए मैटर करता है, तो दोस्तों आप 11 Prime 4G खरीद सकते हैं। वैसे मुझे दोस्तों 5G ज़्यादा बढ़िया लगा क्योंकि दोस्तों प्राइस में 1000 का ही फ़र्क है, कैमरे की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया है और 5G भी दोस्तों आ चुका है, तो दोस्तों ज़्यादा बढ़िया मुझे यही लगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको दोनों में कौन सा ज़्यादा पसंद आया। वैसे प्राइस में ज़्यादा बड़ा फ़र्क आपको नहीं मिलता, तो मुझे तो दोस्तों 5G अच्छा लगा और दोस्तों आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर कर दिएगा Whatsapp और फेसबुक पर। और ऑनलाइन सेल लगती रहती है, फ़ोन्स के रेट कई बार कम हो जाते हैं, तो दोस्तों लेफ्ट साइड पर व्यू प्रोडक्ट्स का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा, हो सकता है ये दोनों आपको और भी सस्ते मिल जाएँ। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।